कि नमस्कार आप सभी को राजस्तान क्लासिस के यूट्यूब प्लेटफूम पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत हैं तो दोस्तों अपनी कल क्लास नहीं हो भाई थी उसके लिए खेदे मुझे भी स्वास्य थोड़ा सा ठीक नहीं था वैसे आज भी इतना ज्यादा ठीक नहीं फिर भी क्लास आइटिंग कंटिन्यू रहे तो अच्छा रहे आपके लिए और मैं भी ही कहता हम की रेगुलर्टी इस दे वहरी मस्ट है न चले तो राजस्तान में प्रथम यह क्लास तो मुझे बताए कि बहुत इजी होने वाली आपके लिए और आप भी जानते हैं कि आपने देख लिया होगा यह टाइटल की राजस्तान में प्रथम जो है न पो अपन पड़ेंगे जो सर्वादी के आफिर आप प्रथम ही माने के पहले यह राजस्तान फुलिस कॉंस्टेबल वन पाल वन रखसक और बी एस्टीसी पीटी सभी एक्जाम्स के लिए बहुत इंपोटेंट होने वाले चले तो यह अपन कोड़ सबसे लास्ट में पढ़ेंगे अभी नहीं पढ़ेंगे ठीक है ना ओके पहला क्वेस्टन कब क्या गया यह थोड़ा सा अपन देख लेते हैं 1895 में फरवरी महा था ठीक है तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा उदेपूर में राजस्तान में पहला तारगर कहां पर रिस्तापीत क्या गया बोले सर उदेपूर में क्या गया चलो आपका सी ओप्सन लॉक हो ज आज यह की जो सर्वादी खारे पानी की जील ना वो कौन सी है सर्वादी मतलब की सबसे ज्यादा जैसे कि वह तेज खारा नमक वह इनमें से कौन सा है जो ऑप्सन है उसके को डिंग आपका पहला जो सही आंसर होगा हो जाएगा डी ऑप्सन पच्पद्रा अलांकि अगर द इसकला क्वेशन आता है और डीडवाणा का नमक खाने यूगी नहीं आपको पता है अब उसका जो फिल्टर करके हाँ अब उसको यूज में लेते हैं अब लेने लगे हैं वैसे चले सौर उर्जा से चालित पहली नाव जो है यह किस जिल्ले में चली थी सौर उर्जा से च तोर वेसे ऑढ़िवद्वर में एक और आपको मैं बता देत हूं मेहतुपूर्ण वयसे जल्त परयूजना भी आपर मांत बरत प्रमान सी वाकल में शौरन भी आपको याद हो तो यह व्दैपूर की सबसे बड़ी और यह राजस्तान की भीया है महतुपूर्ण ठीक है नमबर चार देश्वे राजस्तान का पहला मार्शल आर्ट विश्विदाले कौन्च जिले में इस्तापीब किया गया और उसी जिले में हैल्दी फूड हैल्दी फूड इस्ट्रीट भी है तो आप लगपगा आपको हिंड तो I think मेली गया होगा तो यहां पर भी आपका right answer D option हो जाएगा उदेपूर हाँ ऑफशन चैंज हो पर हो रहे हैं लेकिन उदेपूर अपना वही answer आ रहा है अब अपना अगला question आपके screen पर है बिल्कुल question बदला answer भी बदलेगा right answer क्या हो जाएगा राजस्तान का पहला जूलता हुआ पुल या फिर आप कहा सिकतो इसको bridge जूलता हुआ बिरीज या हैंगिंग बिरीज जो हैंग होता है जो स्प्रिंग्स पर जो है लगा हुआ है दोस्तों तो यह अपना कोटा में है ना कोटा में कोटा में दोस्तों और क्या क्या है देखो तकनी की विश्विदाले हैं कोटा में पहला तकनी की विश्विदाले र भी यहीं पे ठीक है Open University जो VMOU है आप जानते हैं सर खुला कैसे वो दिन पर खुला ही रहता है क्या 24 और नहीं है ऐसे नहीं है भी ओपन University जिसको आप distance से कूर्स कर सकते हो गर बैटे कर सकते हो ऐसे टीक जैसे कि अगला प्वैसन आपके स्क्रीन पर आता है ऐसे ही दोस्तों देखे एक एगनू भी है एक जवार लाल नेरू युनिश्टिटी भी है ऐसे काफी उदार रहने जो शुरुआत में मतलब ऑज़गा राजस्तान का पहली लेसन बंडी कौन से इस्तान पर यह आपको बठाना है तो लेसन मंडी पूछाए न आपको तो चीपा बढोद में कहांपर चीपा बढोद कहांपर हमने तो यही नीपड़ा अरे बहीं बारा जिल्ले के और भी कुछ खासिएद बताई है हां ह है ना सोर्सेन जो चैत्र है ना बारा का वहाँ पे ब्रामणी माता का मंदिर आपको याद हो तो ये ब्रामणी माता एक मात्र ऐसी देवी है जिनके पीठ की पूजा होती है जिनके पीठ का सरंगार होता है ठीक है तो ये सोर्सेन में इनका मंदिर है और लेसुन मंदिर भी य परसों क्या है कि आपके लिए जो क्लास थी ना वो लैपटोप में रिकॉर्ड करी थी प्रीमियर करी थी लैपटोप से तो आई थिंक उसमें जो मेरी वाइच है वो कुछ पीचे ही चल दी थी और मुझे वो चीज आज पता चली क्योंकि मैंने उस क्लास को वापस देखा ही थी थोड़ा सा स्वास से ठीक हुआ तो मैंने देखा अभी अभी देखा तो लगा कि आपको काफी परेशान ही होगी बट आज ऐसा नहीं हो रहा होगा है ना चली अब वह क्या है कि दूसरे लैपटोप से मैंने उसको रिकॉर्ड किया था खेर कोई ना वैसे आपको कोई जोड़ा चूरू में हे अगला राजस्तान का पहला जल्विश्वी ज़ले कौन्छे जिले में इस्ताभित किया गे यहां पे जिल्ले ही पूचे जा रहे बाकी तो मैं आपको बता ही रहा हूं ठीक है तो राइट आंसर आपको अलवर वह जएगा ठीक है अलवर हो जाएग कहां पे यह भीवाडी में दोस्तों ठीक है कहां पे भीवाडी में अरे यह तो मैं आपको बताना भूली गया कि पहला राज्य का पहला खेल गाउं कौन सा है तो डिपी जारो लिए अहां जेरो लिए डिपी जारो लिए नहीं है डिपी जारो लिए गए यह भी जेरो लिए ठीक है अगला question आपके screen पर है कि राजस्तान का पहला आथी गाउं कौन सा है राज्य का पहला आथी गाउं कौन सा है सांगानेर आमेर सीतापुरा नारगर तो आमेर है, क्या है आमेर, तो आमेर कहां पर जेपुर में, और इसी जेपुर में आती महोचव भी मनाये जाता है, आपको बता है क्या, आती महोचव भी मनाये जाता है, I think जो फरहरी माह में मनाये जाता है, ठीक है, तो यहां पर यह हो जाएगा आपका, और इसी जेपुर म कब इस्ताइबी किया तो तो 23rd मेंस की इस्तापना करी थी ठीक है सभाइमान सिंग जो कि झेपुर हैं क्योंकि आप सभी जानते ही है कि जो मैन और मुख्य जो है ना अपना राजस्तान का वो यह है जहां पर IPL वगेरा भी तो होते हैं पिछला IPL हुगा था ना एक मैच हुगा था यहां पर है ना तो यह भी आपको क्यानत रखेंगे एक सब्सक्राइब अगला वैसे गलत युग माँ आपको चुनना आए अगर ऐसे क्वेशन आये ना तो मेरे ख्याल से ऐसे क्वेशन बड़े लाजवाब होते हमारा मतलब एक्जाम में भली ना है एक्जाम में तो भी मतलब आनंदी आना दे क्योंकि अपन कोई ने कोई दो या तीन सुमेलित ज कोटारुख अपने जैसल मेर में निकला बिल्कुल सबसे उचा टीवी टावर राजस्तान का रामगड़ यह भी अपने जैसल मेर में पहला खनीश तेल कुअ कटनोर तनोर्ट में जमिल यह ना या तो बिलकुल जो हैं यहां पर and right answer D option ho जएगा यृउविया राजेस्तान में पहला महीला पोस्ट ऑफिस कौंच से जिले भड़ा गया तो अपने जैपुर में खोल ग्राम नैल Unsure सम्वोस बसी गाञों है भसी गाऊं जो की जैपुर वाला यही है एक और लिख देता हूंँ पहला साइबर Kiosk कहां पे खोला गया बहुत है बोले सर वह भी जैपुर में खोला गया है ना जो कि काला डेरा में खोला गया और पहली ओनलाइन एफाई आर भी मेरे कहाल से जैपुर्द में ही दी गई थी ठीक है तो यह सारी चीज़ा आपको याद रखनी है राजस्तान का पहला सरकारी डाकगर कौन से जले में इस्ताफित या गया और राजस्तान के जोदपुर की बात करें तो सबसे पहला हेरिटेज होटल अजीद भवन समको पता है पहला स्पाइस पार्क मसाला जो की रामपुरा वोसिया में है दूसरा जो की कोटा में है ठीक है अगला क्वेस्टन है देश वे राज्य का पहला सौरूर्जा चलित फ्रीज जो है ना ये कौन से इस्तान पर पढ़ा है मतलब राज्य का पहला सौरूर्जा चलित फ्रीज तो राइट आंशरा आप सभी का हो जाएगा बाले सर गाओं में बाले सर गाओं के आप तो ये तैसीली है ठीक है कहां पर ये जोधपूर में है बाले सर जोधपूर से 70 किलमेट दूरी पर है ठीक है ध्यान रखिएगा अगला क्वेसन आपकी स्क्रीन पर है राज्य का पहला ओनलाइन जिल्ला नैल है और हाँ एक चीज और भी ध्यान रखना है ये बाले सर बाले सर का और क्या क्या परसीदे देखो बाले सर में एक तो पवन उर्जा भी मतलब काफी यहां से उत्पादन की जाती है और ये एक तरीके से आप इसको ये भी कह सकते हैं कि भी इस्टोन शीटी भी कह सकते है इस्टॉन मचीटी ठीक है जोदपूर की इस्टॉन शीटी ठीक है बिल्कुल साब छलो राजी का पहला ऊंलाइन जिल्ला नाले काशिब की और फिशी ऑपका गए द्यूपर के वारे में अगला question आगया एशिया वे राजस्तान का सबसे बड़ा क्रशी फार्म किस जिल्य में बताओ एशिया का सबसे बड़ा क्रशी फार्म जो है ना कौन से जिल्य में जैसल मेर गंगानेगर कोटा राजमन मैंने आपको बता रखा है रूस की साहिता से है ना कांपे खोला गया सूरतगर में कि उनीसोचपन में खोला गया और दूसरा जो की जैसल में है कनड़ा की साहिता से ठीक है तो यह दोनों यह एशिया का सबसे बड़ा है और यह दूसरा जो है एशिया का सबसे दूसरा बढ़ा ठीक है तो दोनों चीज़ याद रखेंगे बी आप्सन गंगा नगर हो जाएगा अगला क्वेस्टन देश वे राज जी का परतम दुमरपान रहित शेहर को अंसा है बताईए जुन जुन बीका ने जोदपुर बूंदी बोले सार जुन जुन हो जाएगा एना जुन जुन बिलकूल और एक जुन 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 जो है न प्यारे साहते हूं जुन जुन का जो डून्ड लोड हैना डून्ड लोड Möglichkeit तो याँ पे पहला गदों का अभभभभभभभभभभभभभ इस जुनजुन में पहला नर्शिंग कॉलेज जो की प्राइवेट सेक्टर में सबसे पहली इस्ताफित होई है पर्थम कोर लाइबरेरी भी इसी जुन-जुनों में है तो यह सारी चीजें अगर आप लिख रहे हैं तो बहुत ही बेतर है पर्थम सहकारी बैंक जिस जिले में ना पाली जैपुर नाग अगर डीग राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा जैपुर पर्थम सहकारी बैंक कि सोरी अरे यार डी ऑप्शन जैपुर का हो जाएगा भर्थपुर होगा ना डीग तो भर्थपुर में क्या भोग लाही गए खेर यह इसकी इसना अपना 1904 मुईती यादे मुझे ना प कौंचे जिले में खोला गया राजस्तान का पहला सिमेंड कार खाना कौंचे जिले में खोला गया तो यह खोला गया भाईया लाखेरी में और लाखेरी कहां पर बूंदी में साथुर और लाखेरी पहाड़ी के बारे मैं आपको कई बार बताया है ना तो यह बूंदी में ह और यहां पर पहला कारखान उपन किया गया था और इसी बूंदी में पहला पहली जो शहकारी चैतर में कि शूगर मिल भी इस्तापीद की ती यहां पर तो वह केश्राइपार्टन में जो कि 1965 में करी थी राजी का पहला परमाणू विद्धियुद्गर सरी ऐसे कैसे वहाइब आपको बहुत आसान लगते होंगे मैं कहरा हूं बहुत ही आसान है रियल में लेकिन जो एड़ाज लेवल बता रहा हूं वह भी थोड़ा सा ध्यान लगे और कई बार क्या होता है कि अपन जितना देखते हैं ना कि यह तो हमें आते हैं कई बार एक्जाम में अपन प्रशन पर नहीं कर पाते मैंनेज भी नहीं कर पाते कि पता नहीं इसका क्या होगा उस टाइम अपना जो है अपने वोकला जाते हैं तो ऐसे में रिवाइज भी करना बहुत जरूरी है तो बस वहीं आपके लिए हो रहा है तो यहां पर आपका रावत बाटा हो जाएगा रावत बाटा अपने चितोडगड में ठीक है राजी का पहला परमाणूं विद्यूत ग्रह ओके ओके सर अगला क्वेस्टन आपकी स्क्रेइन पर और जल्ली से जवाब देना है प्रतम साक्सर जिल्ला कौन सा है अपना राजस्तान का पहला साक्सर चिल्ला कौन सा है और हा पर तो कौनसा, अजमेर को बीकनेर, अलवर? अलजय है, पहला साकसर जिल्लह में आपने आपणे, आपने बना, क्योंकि पता हैं आपको अजमेर का मसूदा नामक गाऊँ है, मसूदा गाऊँ राज्ये का पहला साकसर जिल्ला मसूद अगाउं गोशित हुआ था यह चीज भी आपको ध्यान लखेंगे और पदमा डेरी भी मेरे ख्याल से पदमा डेरी वो भी अजमीर मी तो है ना पदमा डेरी राज्रस्तान की सबसे पहली डेरी से थितर रही है थीक है मैं यह चुप इचन दर में इसकी असथापन होती एगला राज्ष्टान का पहला हाई-टेक डागघर कहां पे इस्थितर है है इस्तान पर इस्तित है जिल्ला तो नहीं पूचा इसमें पुषकर कुछनगड संगने नारगड दो चैतर जयपूर के देर के हैं दो चैतर अजमिर के देर के देर के लेकिन आपका राइट आंसर पुश कर हो जाएगा पुश पाराज है ना को लॉक कर देंगे बिल्कुल हाँ अगला क्वेस्ट ने आपकी स्क्रीन पर है ब्रिटिश काल में पहली नगर पाली का जो थी ना बटपुर को कहेंगे या फिर आबू को कहेंगे या मेवाड को या अजमेर को इसकी स्ताबना 1865 में हो गई थी वैसे और आबू ही थी जो ब्रिटिश काल में पहली नगर पाली का थी सबसे पुरानी नगर पाली का अपनी यह है और इको सेंसेटिव जौन भी मांट आबू ही है मांट आबू जो कि सबसे उंचाईपर इस्तित भी है और सबसे देखो ऐसा question करें न कभी कि सरवादी उंचाई पर इस्तित उंचाई पर इस्तित ऐसा शहर जिसकी जल संक्या सब से ज्यादा है ऐसा भी अक्सर question पूचा जाए तो आप लोग माउं टाबू ही करेंगे राजस्तान का पहला गौमूत्र बेंक कहां पर खोला गया बताईए दोस्तों जल्दी बता दीजिएगा सर ये सांचोर में खोले गया है सांचोर जो कि अपने इसको आप राजस्तान का पंजाब भी बोल सकते हैं क्योंकि पांच-पांच नदिया यहां पर प्रवाहित होती ह ठीक है ये सांचोर जालोर में है दोस्तों ठीक है अच्छा परतम रोप होए भी तो जालोर में है ना राजस्तान का पहला रोप होए जो की 2006 में उपन होगा ता आपको याद हो तो ठीक है अगला क्वेसन है कि भी देश्वे राजी की पहली कमल मिलक डेरी कौन से जिल्ले म open होई यह आपको बता देना जल्दी बताइए तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा बीका नेर अच्छा तो एक चीज याद रखना बीका नेर का जो जोहड बीड है ना जोहड बीड यह जोहड बीड दो के लिए प्रसीद एक तो उश्रों के लिए उटों के लिए ठीक जो है अपने एकजाम को क्रेक कर पाओगे अगर ऐसे क्वेशन पूछे जाए राजस्तान की सबसे बड़ी जेल कौन सी है सर कौन देखी राजस्तान की सबसे बड़ी जेल जो है वो जो है बीका नेर जेल है राजस्तान की सबसे बड़ी जेल ठीक है यहां पर आपका राइ मंदिर जो है ना वैसे उसको नाम स्वर्ण मंदिर दिया हुआ है गौड ऑफ मारवाड भी कहते हैं इसको गौड ऑफ क्या हो रहा है एक सेकंड सही से बैठ से यहां चलो जैन दर्म का प्रतम जो स्वर्ण सब्सक्राइब और अग्ला क्वेसन राजस्तान वे वनस्पतिगी की पहली है कहा है कि सब्को पताएँ राइट आंसर भीलवाड़ा हो जाएगा और अगला जिला कुन सा है अभी अपने डाक गर पढ़ा अब पहला हाई-टेक जिला पुछा सार हाई-टेक जिला तो को सीकर ही होगा सील होगा क्या हां सर फील होगा चलो सील को Lock करते थे और पहला n-c-c गाउं भी यहीं पे है जगमाल पुरा जोकी याद रखना अगला क्वेशन तीस तंबर है विश्वद अरुवर लिस्ट में शामिल लाजस्तान का विजेस्थम्भे मेरांगड़े राष्टे मरूद्या ने आके अव्ला देव गनापक्षी विहार है तो बताइए विश्वद अरुवर लिस् कई बार कितनी बार ही बताया देखते हैं कौन कौन बताते हैं वैसे सबको पताओन अच्छी है जल्दी बतायो राजस्तान का पहला सफेद सिमेंट का कारखना कौन से जिले में है सफेद सिमेंट का कारखना आपको पूचा जा रहा है वैसे सिमेंट की शुगात कहां से होत नंबर 32 से लाकृत या फिर एक वैसन और देश की राजी की नहीं बलकि देश की पंचाहित तर्थ बैसथि जो की अपने नागोर में नागोर बगदरी गांओं से शुप की थी जवान लाल डेरू के अद्धिकष्टा में करी थी ठीक है और बल्वंत्राय मेता बल्वंत्राय मेहता समीती की सिफारिस पर हुई थी वैसे बल्वंत्राय मेहता समीती जो बनी कब थी सत्तावन में ठीक है और 1960 में जो कि मैंने आपको बताया दो अक्टूबर 1960 को क्या हो गया था पर्थम पंचाइद राज वैवस्ता की शुगात हो गया था लास्ट प्यासन राजी की पहली सबसे बड़ी पेजल परियोजना कौन सी है बीसल पुरबान परियोजना या वीर्तेजाजी लिपनेर या फिर जैनान लिपनेर या सौधरि कुंबारा राइट आंसर आप सभी का एवस्तन हो जाएगा बीसल पुरबान परियोजना ठीक है जो कि टॉंक में विस्तरत है टॉंक अजमिर जैसे मेरे ख्याल से सवाई स्लाइड थी तुम्हारा समय सिमित है इसलिए इसे किसी और की जिन्दी की जीकर व्यूर्थ मत करो यहां पर इस कथन का भावार्थ क्या है आप समझ रहे हैं जरूरी नहीं है कि आपका कोई मतलब किसी पर्टिकुलर एक व्यक्टी पर नहीं यह भी हो सकता है कि आप हर एक इसको राजी रखने के लिए अर्यार उसका काम करना पड़ेगा उसको राजी रखना पड़ेगा तो आप सेवा में ही रहेंगे यहां फिर आप हां सेवा हैल्प करनी चाही है एक हैल्प यह एक कैटेगरी मा जाती आलग लेकिन आप फाल्तु का मतलब असिमित समय दे रहे और अगर आपका समय उसमें आपको लग रहा है कि नश्ट हो रहा है तो फिर आप अपनी जिन्दगी को रियल में वास्त्विक्ता में वैफ्थ कर रहे हैं तो ऐसा कदा पिना करें क्योंकि आपके लिए समय सीमीत है ये स्टीग जॉब्स कहते हैं है ना और इनको सभी जानते भी है उमीद करता हूं दोस्तों आप समझी गए होंगे वैसे इसमें क्या कोई इतना बड़ा ही नहीं वैसे ठीक है और कल आप लोगों से क्वैसन किया था और आपके लिए आज कुछ एक अलग ही किया कि कि कल जो मैंने दी थी नहीं क्लास आपको बोनस मिला आज क्या मिला क्यों मिला से क्योंकि देखो कल जो क्लास थी उसमें फैसन मैंने पड़ा तब तक तो वह अच्छ पूरी होगी ना तो आपका लाइव में तो आंसर आया नहीं और बाहर मैंने देखे तो तेरा जनोंने आंसर दे रखा था तो मुझे लगा कि तेरा जनों में से अब वैसे भी इसमें तो है ना उसमें क्या होते हैं जो भी नाम आ गया या वो यहां पर लिखना होता है उसमें कोई पता नहीं होता है कि वह किसने कितने बज़े आंसर दिया यह नहीं होता है तो मैंने सब के नाम एड़ कर दिये आपके लिए बोनस हुआ यह ठीक है ना लिस्ट जो है जो आप लाइव से उठाते हैं लाइव से उठाते हैं क्यूंकि उसमें टाइम भी दिया होता है मिनिट का भी चले सब से में टाफलन के पाइए सब आप Naming अब सब के नाम है आद कोई लड़ें के नहीं को जगड़ें के मतलब यह मातमड़ी नहीं करेंगे चमना बावड़ी बिल्कुल पीलवाड़ा है कल के प्रशन का सही उतर देने वाले टॉप मतलब तेरा जरने बिल्कुल टॉप टैन नहीं कह सकते हैं चले आज का जो क्वेसन है राजी की पहली महिला सांसत कौन बनी थी आप लोग बता दो बस फिर है जो आप राजी खुशी अपने इस तर की जो है पड़ाई को अन करो स्टार्ट करो और इसका आंसर आप देते जाई हो यह नहीं कि भूल जाओ ठीक है और हाँ पहली बार हो राजस्तान ग्लासेज पे तो सब्सक्राइब करके बेल प्रेश जरूर दबा दीजेगा और अपनी तयारी को दुगुनी के लिए होता है हर किसी के लिए नहीं होता भी चलो बहुत-बहुत धन्यवाद है कि अ